हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे कि एग्ज़ाम में कैसे टॉप किया जाए या एग्ज़ाम को कैसे एस किया जाए। ये किसी भी एग्ज़ाम के लिए, किसी भी स्टूडेंट्स के लिए एप्लीकेबल है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि कब कैसे पढ़ा जाए, कितना पढ़ा जाए तो हमको पता चले कि हाँ हमारा Revision अच्छा हो रहा है, या कैसे Revision किया जाए, एग्जैक्ट वे क्या है Revision करने का। तो आइए जानते हैं। तो सबसे पहले हम इन फैक्टर्स को देखेंगे और फिर इनको डिस्कस करेंगे। तो फैक्टर्स क्या क्या हैं? Place, mind and body, when to revise, what to revise, how I will note that I am doing good or I am revising good, then never do this. Number one is place. So आपका स्टडी टेबल और आपका स्टडी रूम, और नहीं तो एटलीस्ट स्टडी टेबल एकदम स्पेसिफिक होना चाहिए। ये नहीं कि आपको आप आज काउच में बैठकर पढ़ने का मन है तो आप काउच में पढ़ रहे हैं, कल बेड पे पढ़ रहे हैं, फिर टेबल पे पढ़ रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स। आप हमेशा एक जगह पे ही पढ़ें और प्रेफर करिए टेबल एंड चेयर पे ही पढ़ने का, और या फिर ऐसे जैसे आप एग्ज़ाम में होंगे वैसे ही बैठ के पढ़ने का हैबिट बनाइए। Number two is mind and body. You have to take care of your mind and body by doing two things. आपको दो चीज़ें करनी है, एक्सरसाइज और अपनी डाइट, दोनों पे ध्यान देना है। ये नहीं कि सिर्फ एग्ज़ाम है आपको पढ़ना है तो आप माइंड और बॉडी को छोड़ दें। आपको प्रॉपर डाइट लेनी है, आपको प्रॉपर एक्सरसाइज करनी है, प्रॉपर स्लीप भी बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। तो एक्सरसाइज इसलिए बिकॉज वो आपको हमेशा एक्टिव रखेगी, एंड डाइट तो बहुत मेजर पार्ट है। इवन आप जब स्टडी ड्यूरेशंस के बीच में ब्रेक लें तो भी आप डाइट को इन्वॉल्व कर सकते हैं। Next is when to study. आपका टाइम फिक्स होना चाहिए, Revision टाइम फिक्स होना बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट डेट, कब पढ़ना है। फर्स्ट Revision आपका तभी होना चाहिए जैसे आज सुबह आपने एक चैप्टर पढ़ा तो इवनिंग या नाइट में सोने से पहले ज़रूर पढ़ें। ट्राई करें जो रिवाइज़ करना है, जो रिमेंबर करना है चीज़ें, उनको सोने से पहले करें ताकि वो आपके सबकॉन्शियस माइंड में रिटेन हो जाए। और फिर नेक्स्ट वीक पढ़ें या फोर डेज़ बाद, फाइव डेज़ बाद फिर एक बार रिवाइज़ करें। ऐसे कंटिन्यूसली हर मंथ में दो तीन बार उसको रिवाइज़ करें। नेक्स्ट इज़ फ्रॉम व्हाट. क्या हम फिर से वो पूरी बुक या पूरा चैप्टर फिर से पढ़ें? बिल्कुल नहीं। आपको कैसे पढ़ना है वो डिपेंड करेगा कि आपका कंटेंट कैसा है। अगर आपका कंटेंट कंसेप्चुअल है तो आप उसका माइंड मैप बना के, जिस दिन आप पढ़ रहे हैं तो नोट टेकिंग के समय माइंड मैप बना लीजिए और उसके बाद एक दिन Revision के साथ माइंड मैप बना के रख लीजिए। अगर आपका कंसेप्ट, अगर आपका कंटेंट जो है वो लिस्ट टाइप्स है, कुछ ऑर्डर याद करना है तो निमोनिक्स या फिर आप लिस्ट तैयार कर सकते हैं जिससे आपको याद रहे। अगर आपको टर्म्स याद करने हैं तो आप फ्लैश कार्ड का यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपकी थ्योरीज़ हैं, कुछ ज़्यादा कंटेंट है जिसमें मेथड्स इन्वॉल्व है, तो आप एक शॉर्ट बुकलेट बना सकते हैं जिससे आपको रिमेंबर करने में आसानी होगी। और उसके साथ एक लिंक्ड माइंड मैप जो आपको दोनों चीज़ एक साथ रिवाइज कराएगा और शॉर्ट में कराएगा। तो उसको देख के आप क्या करिए, जैसे माइंड मैप है या फ्लो चार्ट है तो उसको देख के आप जो टॉपिक है, जो हेडिंग्स हैं, उनको रिमाइंड करिए, आप उनको रिकॉल करिए कि इस टॉपिक में ये क्या था, सेल क्या है, उसका डेफिनेशन बताइए, उसका साइज़ बताइए, ऐसे बताना है आपको। मूविंग टू नेक्स्ट कि हमको ये कैसे पता चलेगा कि हमने Revision किया है, हमको याद है, हम वो रिटेन कर पा रहे हैं, हम इतनी मेहनत कर रहे हैं। तो उसका एक सिंपल एक टिप है जो आपको मल्टीपल बेनिफिट्स देगा, वो है test yourself as you are going to take and give an exam. जैसा कि आप एक एग्ज़ाम देने जा रहे हैं या जैसा आपका एग्ज़ाम का पैटर्न है वैसा क्वेश्चन पेपर या प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड करिए, उसको टेस्ट की तरह दीजिए। This will help you. और इस टेस्ट के साथ आपको बिल्कुल टाइमर लगा के रखना है और बिल्कुल वैसे ही माइंडसेट के साथ देना है कि जैसे कि आप पेपर दे रहे हो, ठीक है। Next, never do this. Friends, आपको कभी ऐसा नहीं सोचना है कि आपको सब कुछ आता है, आपने तीन बार रिवाइज़ कर लिया, आपने दस बार रिवाइज़ कर लिया। Revision is the success key. आपको Revision अच्छे से करना है। Thank you so much for watching. Do like and subscribe my channel and stay connected.